तो पिछले एक वीक में बाजार में काफी उतार चढ़ाव देखने को मिला, जहां मंडे में बाजार में त्राही त्राही मची हुई थी और सेंसेक्स 2000 पॉइंट टूट गया था, वहां फ्राइडे आते आते बाजार वापस नए हाई के आसपास आ गया और टेक्निकल लेवल nifty का 24,400 के आसपास जाके बंद हुआ है। और दूसरी तरफ मंडे को यह हाल हो रहा था कि 23,900 के आसपास इंडेक्स आ गया था, nifty सेंस की बात कर रहा हूं मैं। तो ये सब हुआ क्या, तो हम इसको पीछे से लेके चलते हैं। वैसे तो आप ये सिंपल सी जानते हैं कि इन्फ्लेशन से यूएस अभी लड़ रहा था या इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा था इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। दूसरी तरफ पिछले वीक में हमारे सामने एक न्यूज़ भी आई थी कि यूएस रिसेशन में जा रहा है और अचानक बाजार टूट भी गया। इस बीच में जापान ने अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाया और जिसके कारण क्या हुआ कि यूएस मार्केट और पूरे वर्ल्ड के बाजार में बिल्कुल जबरदस्त सेल ऑफ आ गया। आखिर ये सब स्टोरी क्या है? वैसे तो आपने इन तीनों स्टोरीज पर अपने अपनी ओपिनियन सुनी होगी और बड़े-बड़े एक्सपर्ट को सुना होगा, लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूं कि जिस तरह से मैं आपको बताऊंगा सिंपल वे में, सिंपल वे में, इजी टू अंडरस्टैंड वे में आपको बहुत इजीली समझ में आएगा कि एक्चुअल में क्या हुआ और एक्चुअल में क्या होने वाला है। हो सकता है कि जिस तरह से मैं आपसे बात कर रहा हूं वो आपको समझने में ईजी हो, लेकिन ये मत मानना कि वो कॉन्सेप्ट या थॉट प्रोसेस ईजी था। ये आप एक बात ध्यान रखिएगा कि समझने में इजी मतलब ये नहीं है कि हर चीज़ को डिफिकल्ट बना के यदि आपके सामने रखा जाए तो वो इंटेलिजेंट हो जाएगा। नहीं, मैं सिंपल कॉमन सेंस से बात कर रहा हूं जो आपके और मेरे जैसे आम लोगों के समझ में आता हो। सन 2015 से हम ये देख रहे हैं कि यूएस अपने इन्फ्लेशन से जूझ रहा है। वो समय था जब इन्फ्लेशन यूएस का 9.2% हो गया था, लेकिन यूएस, न सिर्फ यूएस बल्कि वर्ल्ड की सारी सेंट्रल बैंक्स ने बहुत अच्छा काम किया और वो यूएस का इन्फ्लेशन जो 9.2% था उसको कंट्रोल में लेके आए और इस समय यूएस का इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन 2% है। लेकिन इसके लिए उनको करना क्या पड़ा, उनको इंटरेस्ट रेट यूएस की बढ़ानी पड़ी। आपको ध्यान होगा एक समय था जब यूएस की इंटरेस्ट रेट 0.25 पैसे से 0.50 पैसे चला करती थी, लेकिन इस समय वो बढ़कर 5.25 से 5.75% या एवरेज हम मान लेते हैं तो 5.5% के आसपास यूएस की इंटरेस्ट रेट है। आखिर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की जरूरत क्यों पड़ी? तो इन्फ्लेशन क्यों होता है, सबसे पहले हम इस बात को समझते हैं कि इन्फ्लेशन क्यों होता है। जब बाजार में पैसा ज़्यादा होता है तो पैसा क्या होता है कि या तो कहीं इन्वेस्टमेंट होगा या कहीं खर्चा होगा। यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन यदि इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसका मतलब एसेट्स के, स्टॉक्स के, रियल एस्टेट के या एसेट क्लास के दाम बढ़ते हैं। वो क्यों करते हैं इन्वेस्टमेंट? क्योंकि जब बाजार में ज़्यादा पैसा होगा तो लोग क्या करेंगे, उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करेंगे। और दूसरी तरफ यदि पैसा ज़्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, खर्चा करेंगे। जब खर्चा करेंगे तो वो उन चीज़ों पर खर्चा करेंगे जो वो खरीदना चाहते हैं। तो जब बहुत सारे लोग कुछ चीज़ों को खरीदना चाहते हैं तो उनके दाम बढ़ती है, और जब उनके दाम बढ़ती है तो इन्फ्लेशन, इसको ही इन्फ्लेशन बढ़ना कहते हैं। क्योंकि आप इमेजिन कीजिए कि आपको 5 स्टार होटल में ठहरना है जिसके रूम की कॉस्ट दस हज़ार रुपये है, एक दिन पहले आप देखते हो कि वो रूम की कॉस्ट चौदह हज़ार रुपये हो गई है। क्यों?
क्योंकि एक दिन पहले उसकी डिमांड बढ़ जाती है तो इन्फ्लेशन, यही इन्फ्लेशन है कि इन चीज़ों के दाम बढ़ गए। ये इन्फ्लेशन क्यों बढ़ा? क्योंकि चीज़ों की डिमांड बढ़ी। और डिमांड क्यों बढ़ी? क्योंकि बाजार में पैसा था। बाजार में पैसा क्यों था? क्योंकि यूएस नहीं चाहता था कि रिसेशन में जाए, इसलिए उसने बाजार में पैसा डाला। तो इस पैसा डालने से दो ही इंपैक्ट जो मैंने आपको बताया, नंबर एक एसेट के प्राइस बढ़े और दूसरा चीज़ों के दाम बढ़े। जब चीज़ों के और एसेट के दाम बढ़े तो एसेट से प्राइस बढ़ने से तो फ़ायदा होता है, लेकिन जब चीज़ों के दाम बढ़ती है तो इन्फ्लेशन माना जाता है। और जब इन्फ्लेशन माना जाता है तो 2015 के बाद में इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए यूएस गवर्नमेंट ने या यूएस फेड ने लिक्विडिटी को सक करना स्टार्ट किया। यानी कि लिक्विडिटी को सक कैसे करेंगे? वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाकर। इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से क्या होगा कि यदि सपोज कीजिए कि इंटरेस्ट रेट 0.50% है यूएस में और उसको बढ़ा के 2% कर दिया जाए तो लोग एसेट क्लास में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे, खर्चा करना पसंद करेंगे या फिर अपना इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट रेट बढ़ गई है। तो वो इन्वेस्ट, जब इंटरेस्ट रेट बढ़ती है तो लिक्विडिटी सक होती है और लिक्विडिटी सक होकर सेंट्रल बैंक के पास पहुंच जाती है। और यही यूएस ने करते करते 5.5% आज इंटरेस्ट रेट हो गई है। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में दिक्कत क्या हुई आपको ध्यान होगा, 10 मार्च 2023 को यूएस की एक बैंक है सिलिकॉन वैली बैंक, जो बैंकरप्ट हो गई, कोलैप्स हो गई। रीजन क्या था कि यूएस गवर्नमेंट ने जैसे ही लिक्विडिटी सक की, साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर की लिक्विडिटी सक की, इसका मतलब क्या हुआ, लिक्विडिटी सक करने से इंटरेस्ट रेट बढ़ी और इंटरेस्ट रेट बढ़ने से लिक्विडिटी सक कोई कुछ भी बोल दीजिए आप, जब इंटरेस्ट रेट बढ़ी तो बॉन्ड की यील्ड बढ़ गई, जब बॉन्ड की यील्ड यदि बढ़ी तो बॉन्ड की मार्केट वैल्यू कम हो गई, और जब उनकी मार्केट वैल्यू घट जाती है तो ये जो सिलिकॉन वैली बैंक के फ्लक्चुएशन या बॉन्ड यील्ड के बढ़ने के कारण ये बैंक्रप्सी पे आ गया। जैसे ही ये बैंक बैंक्रप्सी पे आया तो साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर में से यूएस ने देखा कि इसके साथ साथ 80 दूसरी बैंक भी बैंक्रप्सी पे आ सकती है या कोलैप्स हो सकती है। उन्होंने तुरंत साढ़े तीन सौ, साढ़े छह सौ में से साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर की लिक्विडिटी वापस मार्केट में दी, मार्केट में दी तो इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम हुआ और इस तरह से इस इन बैंकों को बैंकरप्ट होने से या कोलैप्स होने से बचाया गया। तो ये बात है लास्ट ईयर 2023 10 मार्च के आसपास की बात है। तो कुल मिला के क्या हुआ कि यूएस ने इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर लिया इस तरह से इंटरेस्ट रेट को मैनिपुलेट करके या लिक्विडिटी को मैनिपुलेट करके या सक करके। अब दूसरी प्रॉब्लम क्या हो गई? दूसरी प्रॉब्लम अभी हमने दो वीक पहले ही सुना था कि यूएस इकोनॉमी रिसेशन में है। ये कहाँ की नई प्रॉब्लम? एक तरफ तो साढ़े पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट है, दूसरी तरफ यूएस इकोनॉमी रिसेशन में आ गई। कहीं तो वो इन्फ्लेशन से फाइट कर रही है, दूसरी तरफ रिसेशन की बात कर रही है। रिसेशन का मतलब क्या हुआ? ये इन्फ्लेशन का ऑपोजिट हुआ, इन्फ्लेशन का एग्जैक्ट ऑपोजिट। कैसे कि रिसेशन में चीज़ों के तो अवेलेबल होती है लेकिन उनके बायर नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि बाजार में लिक्विडिटी नहीं होती है। और लिक्विडिटी क्यों नहीं होती है? क्योंकि यूएस गवर्नमेंट ने या यूएस फेड ने लिक्विडिटी सक कर ली। तो वो बात करने लग गए इन्फ्लेशन की जगह रिसेशन की। जब छोटी सी एक न्यूज़ थी, एक दो दिन उसका मार्केट में इंपैक्ट रहा था, लेकिन अभी हम आगे बात करेंगे कि यूएस में रिसेशन क्यों नहीं आ सकता। लेकिन इस बीच में ही लास्ट वीक यानी कि मंडे को जो बाजार टूटा था उसका रीजन क्या था कि 35 साल से जो जापान की इकोनॉमी, अब आप देखिए हम इंडिया से यूएस, यूएस से जापान पहुंच गए हैं। ये जो जापान की इकोनॉमी 0% इंटरेस्ट रेट की पॉलिसी लेके चल रही थी, वो क्यों लेके चल रही थी कि 1990 के आसपास से 0% इंटरेस्ट रेट चल रहा है। आप ही सोचिए, जरा सोचिए 1990 के बाद में यदि आप बैंक में डिपॉजिट देते हो तो जीरो इंटरेस्ट, इन्फ्लेशन जीरो। उन्होंने इतने सालों बाद में पहली बार इंटरेस्ट रेट बढ़ाया। लेकिन उन्होंने 0% की पॉलिसी क्यों करी थी? क्योंकि जापान के लोग चाहते थे कि हिरोशिमा और नागासाकी क्राइसिस के बाद में जापान को रीबिल्ड कैसे किया जाए या जापान को पूरा पुनः से खड़ा कैसे किया जाए, तो उन्होंने 0% इंटरेस्ट रखा, जिसके कारण लोग ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस करने की कोशिश करें, प्रोडक्शन करने की कोशिश करें। और यदि ये रा-, ये प्रोडक्शन होता रहा, ये तभी पॉसिबल है जब इंटरेस्ट रेट कम होगा और बिजनेस में फ़ायदा ढूंढना पड़ेगा। यदि इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा तो लोग बिजनेस करने की जगह इंटरेस्ट पर पैसा डाल देंगे। तो उन्होंने तब से 1990 से जीरो इंटरेस्ट रेट रखा है। उनका ऑब्जेक्ट क्या था कि जापान में इंडस्ट्रीज ग्रो करें और वो एक्सपोर्ट करें। इस फायदे के साथ साथ एक नुकसान भी हुआ। जब जापान में 0% इंटरेस्ट रेट थी तो लोगों ने, वर्ल्ड के लोगों ने, इन्वेस्टर्स ने जापान से पैसा उठाया 0% पे और पूरे वर्ल्ड में इन्वेस्टमेंट कर दिया। इससे क्या फायदा हुआ कि उन्हें 0% के इंटरेस्ट पे यदि 2-3% भी फायदा होता तो वो फायदा उनको हो रहा था। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या हुई, जैसे ही जापान ने अपनी रेट बढ़ाई, उनको क्या लगा कि हमने अपनी इकोनॉमी को इंप्रूव करने के लिए रेट जीरो कर रखी है, जबकि पिछले कुछ सालों में, स्पेशली 10-15 सालों में तो जापान का मैक्सिमम पैसा पूरे वर्ल्ड में जाकर पैसा कमा कर लेके आ रहा है और वो 0% इंटरेस्ट रेट कर रखी उन्होंने। तो यहाँ इन्होंने क्या देखा कि इसको हमें कंट्रोल करना चाहिए, हमारी लोकल इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए जो छूट दी गई थी या इंटरेस्ट रेट जीरो किया गया था उसकी जगह वो पैसा पूरे वर्ल्ड में जा रहा है। तो उन्होंने पहली बार 35 साल में रेट इंटरेस्ट रेट कर दी 0.25% बढ़ा दी। तो अब क्या हुआ, जैसे ही जापान ने इंटरेस्ट रेट 0.25% बढ़ाई तो 13.5% यानी एक सौ पैंसठ से एक सौ छियालीस एक डॉलर के अगेंस्ट में येन पहुंच गया। तो जो उन लोगों ने पैसा लिया था उनको नुकसान होने लगा और 13.5% जो वो कह रहे थे कि 0% में पैसा मिला है, उनको 13.5% तो करेंसी का लॉस मिल गया। करेंसी का जब लॉस मिला तो वहां बाजार में मच गई हाहाकार, त्राही त्राही मच गई कि अब हमारा क्या होगा, और यदि एक और rate of rate of interest यदि जापान में बढ़ा दी तो क्या होगा। तो इस अफरा तफरी में पूरे वर्ल्ड में मार्केट त्राही त्राही मच गया और पूरे वर्ल्ड में सेलिंग आ गई। और उस समय आपको ध्यान होगा मंडे को 10,000 करोड़ का माल इंडिया में भी एफ आईज ने बेचा था, जिसके अगेंस्ट में 9,200 करोड़ का माल लोकल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट में ले लिया। जब ऐसा ड्रामा हुआ तो उधर यूएस फेड भी चिंतित हो गई कि आखिर ये हुआ क्या है। उन्होंने इमरजेंसी मीटिंग बिठाई और इमरजेंसी मीटिंग में रेट कट पे फैसला लेने की कोशिश की या इसको कंट्रोल करने के लिए कुछ करने, कुछ डिसीजन लेने की कोशिश की। तो उन्होंने क्या डिसीजन लिया था कि हम इंटरेस्ट रेट को एज पर शेड्यूल ही रखेंगे, अभी हम इंटरेस्ट रेट को कम नहीं करेंगे। रीज़न, यदि वो उस दिन इंटरेस्ट रेट को कम कर देते तो बाजार में क्या मैसेज चला जाता कि यूएस इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है, जिसकी उसके जस्ट पिछले वीक में बात हुई थी। और यदि ऐसा मैसेज कर देता तो बाजार को और मंदी आती, न कि इसका फायदा होता कि यूएस ने इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया है, यूएस की इंटरेस्ट रेट को। तो उन्होंने उसको तो होल्ड पे डाल दिया। दूसरी तरफ उन्होंने क्या किया, दूसरी तरफ उन्होंने जापान से जापान से जो इंपोर्ट होता है उनमें कई इंपोर्ट के आइटम पर इंपोर्ट ड्यूटी बहुत ज़्यादा बढ़ा दी। इसमें क्या-क्या चीज़ों पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो एक बैटरी पार्ट 8% रेट थी, वो उसको बढ़ा के 25% इंपोर्ट ड्यूटी कर दी गई। इलेक्ट्रिक व्हीकल 25% से 100%, फेस मास्क 0% इंपोर्ट ड्यूटी थी, 25% इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी है। लिथियम इलेक्ट्रिकल व्हीकल बैटरीज 8% से 25% कर दी गई है। अदर क्रिटिकल मिनरल्स 0% से 25% कर दिए। शिप टू शोर 0 से 25%, सोलर सेल 25 से 50%, steel and aluminium product 0% थी वो 25% कर दी गई है। मेडिकल सिरिंज और निडल्स 0% से 50% बढ़ा दी गई है। और सेमीकंडक्टर जो 25% थी वो 50% कर दी गई। ये इतना सारा इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाने का ऑब्जेक्ट क्या था कि इसको कंट्रोल में लाना और चाइना से जो माल परचेज हो रहा है उसको कम करके लोकल इंडस्ट्री, यानी कि जो ग्लोबलाइजेशन की बात कर रहे थे उसकी जगह लोकलाइजेशन या लोकल इंडस्ट्रीज को बढ़ावा मिले, इस तरह का उन्होंने प्रोसेस करने की कोशिश की। इंटरेस्ट रेट पे फैसला नहीं लिया, लेकिन ये इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ाने का वहां पे जरूर फैसला लिया गया। अब हम गोइंग फॉरवर्ड बात करते हैं। अब यूएस के पास दो चैलेंज आ गए। नंबर एक, इन्फ्लेशन वो तो दूर हो चुका है, लेकिन एक तो रिसेशन की बात है और दूसरा ये जापान वाला मसला और आ गया है क्योंकि वो भी पैसा मांग रहा है। तो अब यूएस को वो पैसा देने के लिए वो कम से कम यदि वो पैसा चुकाना है या फिर अपने इन्वेस्टमेंट को कहीं और करना है तो उसको इंटरेस्ट रेट कम करनी पड़ेगी। इंटरेस्ट रेट कम करना यानी कि जो सितंबर महीने की पॉलिसी आएगी उसमें 100% इंटरेस्ट रेट कम होगी। रीजन क्लियर है। नंबर एक रिसेशन का फियर, नंबर दूसरा जापान क्राइसिस। अभी वो रिसेशन और इन्फ्लेशन में जूझ रही थी, वहां अब ये जापान बीच में और आ गया। दूसरी बात, अब उनको जापान का सबसे बड़ा फाइट क्या है कि डॉलर के कंपैरिजन में जापान की येन स्ट्रांग हुई है। अब उनको डॉलर को फिर से स्ट्रांग करना है क्योंकि करेंसी लॉस से बचने के लिए। यदि वो इसको, इसको स्ट्रांग करना चाहते हैं तो उन्हें अगेन इंटरेस्ट रेट कम करना पड़ेगा। कुल मिला के जो भी बात है वो ये कह रही है कि इंटरेस्ट रेट को कम होना चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट बात, ये जो रिसेशन रिसेशन की बात कर रहे हैं ना यूएस में, मैं आपको बता दूं अभी वो सिचुएशन नहीं है कि यूएस में रिसेशन आए। रीज़न क्या है, यदि इस समय रिसेशन, रिसेशन का मतलब क्या हुआ, चीज़ें तो बहुत सारी अवेलेबल है लेकिन कोई खरीदार नहीं है। यदि खरीदार नहीं है तो यूएस के पास एक ही एक ट्रंप कार्ड है। वो क्या है, वो ट्रंप, वो ट्रंप नहीं जो प्रेसिडेंट बनने की तैयारी कर रहे हैं, बल्कि एक कार्ड है कि वो अभी साढ़े पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट पे बैठे हैं। ये एक परसेंट या आधा परसेंट इंटरेस्ट रेट पर नहीं बैठे हैं। जब साढ़े पाँच परसेंट से इंटरेस्ट रेट पर बैठे हैं, उनको बाजार में लिक्विडिटी डालनी होगी तो वो तो कैश दे देंगे। कैश कैसे देंगे? इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे, इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे तो लोग पैसा उठाने लगेंगे। तो इसलिए वहां रिसेशन तो भूल जाइए। यदि कोई कितना भी बड़ा इकोनॉमिस्ट हो, यदि वो कहता है कि साढ़े पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट पर यूएस इकोनॉमी रिसेशन पे चली गई, तो यूएस फेड के पास बहुत ईजी तरीका है कि इंटरेस्ट रेट को घटा घटा कर आधा परसेंट ले आएगी। फिर आप क्या करोगे? इतना पैसा आ जाएगा कि अगेन उन चीज़ों की डिमांड बढ़ जाएगी। इसलिए रिसेशन की बात तो आप हमेशा हमेशा के लिए भूल जाइए। अभी तो एटलीस्ट दो पाँच साल के लिए तो भूल ही जाइए। जब आगे सिचुएशन होगी हम देखेंगे। अब जब इंटरेस्ट रेट कम होगा तो दो सिचुएशन होगी। नंबर एक तो एक तो रिसेशन वाली प्रॉब्लम खत्म, नंबर दूसरी बात, ये लिक्विडिटी फिर बाजार में आएगी। ये लिक्विडिटी बाजार में आएगी तो किसे चेस करेगी? इस समय वो चेस करने के लिए दो ही लोकेशन, मोटी लोकेशन है जहां बड़ा पैसा लग सकता है। नंबर एक चाइना, नंबर दूसरा इंडिया। अब चाइना की बात करें तो उसको बेसिकली चाइना में करना चाहिए इन्वेस्टमेंट। क्यों? क्योंकि चाइना इस समय चल रहा है 10 प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर, जबकि हमारा nifty या सेंसेक्स चल रहा है 23 प्राइस टू अर्निंग रेशियो में। अब सिंपल कॉमन सेंस तो ये कहता है कि 10 प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे करना चाहिए, लेकिन, लेकिन जरा सोचिए, यदि अगले साल चाइना की इन कंपनीज का प्रॉफिट आधा रह जाए तो चाइना का वन ईयर फॉरवर्ड प्रॉफिट क्या रहा, 10 की जगह 20 हो जाएगा प्राइस टू अर्निंग रेशियो। क्यों? क्योंकि अगले साल इनका प्रॉफिट कम होगा। वो प्रॉफिट कम क्यों होगा? यूएस खुद इस प्रयास में है कि वहां से परचेजिंग कम की जाए। दूसरी तरफ इंडिया के केस में क्या है, 20-30% की, या हम इंडेक्स लेवल पे भी देखें तो 15% की ग्रोथ तो एक्सपेक्टेड है, गारंटेड है। यदि 15% की ग्रोथ है तो आज जो हम 23 प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ले रहे हैं, वन ईयर फॉरवर्ड का मतलब हो गया कि वो 19-20 प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे हमें शेयर मिल रहा है। तो इसका मतलब कि वो इन्वेस्टमेंट यहाँ पर भी एक बड़ा चंक आने की उम्मीद है। जब भी कोई एफआईजी इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टमेंट करते हैं तो किस में करते हैं? वो जनरली करते हैं फ्रंटलाइन स्टॉक्स में। और अभी आपने देखा है Infosys, TCS, IT stocks, HDFC bank, Axis, Kotak, ये जो फ्रंटलाइन जो टॉप जो इंडेक्स के पार्टिसिपेंट्स हैं वो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं काफ़ी साल से, यानी कि रीजनेबली प्राइस्ड हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि पिछले दो साल से उनमें ग्रोथ नहीं है। तो वो इनमें इन्वेस्टमेंट करेगी, उसका इंपैक्ट क्या होगा कि इंडेक्स बढ़ेगा। इंडेक्स क्यों बढ़ेगा, इंडिया में पैसा क्यों आएगा, इसके एक और रीजन है। 2014 में एमएससीआई इंडेक्स में चाइना का वेटेज 35% था और इंडिया का वेटेज 7% था। आज 2024 में यानी कि 10 साल बाद में चाइना का वेटेज जो 35% था वो घटकर 25% हो गया है और इंडिया का वेटेज जो 7% था वो बढ़कर 20% हो गया है।
यदि हम वैसे भी देखें कि वो चाइना में भी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो भी इंडिया में 20 परसेंट और चाइना में 40 25 परसेंट तो इन्वेस्टमेंट करेंगे यदि उनको एमर्जिंग मार्केट फंड में पैसा डालना है तो। इसका मतलब बड़ा पैसा आना है। अब पैसा लार्ज कैप में आएगा, ये भी हम सोच चुके हैं। लार्ज कैप वैल्यूएशन वाइज देखें तो यदि हम पिछले पंद्रह साल के वेटेड एवरेज में देखते हैं तो large cap average price to earning ratio से 6 परसेंट प्रीमियम पे चल रहा है, मिड कैप 27 परसेंट प्रीमियम पे चल रहा है और स्मॉल कैप 40 परसेंट प्रीमियम पे चल रहा है। तो उनके लिए ये बाई करना भी इजी है। और यदि ये बाई करते हैं तो न सिर्फ लार्ज कैप की वैल्यूएशन बढ़ेगी, मिड कैप की वैल्यूएशन भी बढ़ेगी, और लेकिन साथ में इंपॉर्टेंट ये हो जाएगा स्मॉल कैप और माइक्रो कैप में क्या होगा ये अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है, या उसका इन पे इंपैक्ट आने की ऐसी कोई विशेष बात मुझे नहीं लगती है। यानी कि जो यूएस का फंड आएगा, पैसा आएगा, वो पैसा तो आना ही है, चाहे वो पिछले बजट के दिन तीन दिन में दस हज़ार करोड़ का माल बेच गए हो और 2024 में नेट सेलर रहे हो, लेकिन वो पैसा अल्टीमेटली इस रेट सितंबर के रेट कट के बाद में आएगा। तो ये कुल मिला के मैं जो सोचता हूं कि बाजार कैसा होना चाहिए। तो इन सब सिचुएशन से हमें क्या लगता है कि नंबर एक, mutual fund, Indian mutual fund के पास एक डेढ़ लाख करोड़ रुपए है, फिर यूएस या इंपोर्टेड पैसा या एफआईज का पैसा भी सितंबर के बाद में रेट कट के बाद में आने लगेगा, और दूसरा इंडियन इन्वेस्टर्स भी ऑलरेडी एग्रेसिवली इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। कुल मिलाकर ये बता रही है कि बाजार में कोई बड़ी मंदी आने की पॉसिबिलिटीज नहीं है। कोई भी मंदी किसी एक्सटर्नल रीजन से यदि आई तो 10 से 20 परसेंट से ज़्यादा नहीं आएगी, और यदि कोई डिप आता है तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। ओवरऑल आपको क्या लगा कि the way I think this things, आपको कैसा लगा कि क्या ये तरीका सिंपल और कॉमन सेंस जैसा है? यदि हाँ, इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, यदि आप चाहते हैं कि आपका mutual fund पोर्टफोलियो हम देखें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उस फॉर्म को भरकर हमारी टीम आपसे कनेक्ट कर सकती है और करेगी। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए all the best and happy investing. Thank you.